हेलो गाईज वेलकम टू माई चैनल वीके कार्सफ़ाइंट सो कैसे आप लोग आई हो क्या आप सही होंगे तो गाईज आज मेरे सामने है और आ सामने से कुछ ऐसी दिखते हैं आपको देख सकते हैं आप साइड प्रोफाइल आपका ऐसा है रियर ब्रेक्स साइड यह है आपका हॉल डाउन पूरी कुमा देता हूं आप देख सकते हो पूरी साइड बैड पूरा देख सकते हो आप कैसी है काड़ी इसमें आपको स्यंजी जरूर मिल जाती है और स्यंजी आज क्टेम पर पता ही लोग वक्त सी अजी के उपर ज्यादा बगड़ें कि पैट्रोल डीजल हर चीज महंगी हो चुके लेकिन आजकर लोग सब जादा सींजी पर पकड़िया है उसका खेर हर चीज पर महंगा ही तो सामने से कुछ ऐसी है आपको देख शो तो आपको इसमें कोई ज्यादा ब्याइपी कोई लाइट मीलति है तो कि आपको अब देख सकते हैं और नीचे आपको एक फोगलेप मिल जाएगा और सेमें आपको डी और शाइप को मिल जाते हैं जो कि अच्छा लुकिंग देती है है और वाणडाई की बैजिंग मिल जाती है वह जो लोगो इसका और इसमें व जो कुग है वह घ्री में एगे इनकि पियाम यहाँ इसा यह पीजलिय पकंपनि प्लास्टिक है साइड में कि एम तो कुछ ऐसा है रीर बैक साइड से इसकी ज। लाइट उसी लिखाट रख की जो की गजद तो लगती है जो इसमें फिर यह प्यानु फिन तो यह है इसकी लाइट और यह आपको पैनल मिल जाएगा पैनल जो दिया गए ना इसमें पहले तो खेर नहीं दिया गया था और जो अब दिया ना भाई वह एक अलगी सो देता है गाड़ी की बैक प्रोफाल में अलगी सो देता है कि इस पोर्ट लुक में और आप देखें तो बैक की लाइट जो है नहीं यह राउंड आरम से यहां सिद्धी पूरी जलती है यह आपको इंडिकेटर मिल जाता है यह को रियर बैक लाइट मिल जाती है दो आपको सेंसर मिल जाएंगे इसमें आपको और नीचे भी आप देख सकते हैं यह जो लाइ जाएगा आप प्रुसका कम्पणी का लोगों मिल जाएगा और आगी वेजिंग मिल जाएगी वह यह एक एक होनडा ही कम्पनी ना एक अलगी पहचान बना चाप दिया वाई बहुत अच्छी जो नहोंने लिए बाई जो गाड़ी लिए नहीं इनके फैन है बहुत अच्छी मालेजी अच्छा इसा अब इमें नेनिताल से गूम के आ रहे हैं अब बताओ भाई आपका फुल रिब्यू आपको बता रहे हैं अब भी मेरे तीन पॉंट बचे हुए है और मैंने डस कीज लिए ती और क्या ना में युद्ध कर दी जानी तो आभरेज भी साही दे रही है अगर मैं आगारी को खेचके चलाता हूं 140 120-500 पिलस करता हूं तो 30 कि निकाल दीटी आपको पर आपने जो गाड़ी चलाई है उसका पूरा एक्स्पिरिंस आपको मिल चुका है तो गाइस तो गाइस मैं आपको खुद दिखा रहा हूं जो की जो औरा गाड़ी इसने लिए रखी है जो सर हैं वन्होंने आपको बता दिया है कि फुल आपका रिब्यू दे रहे हैं क्यों अच्छी नहीं चलती हो और इनको पता भी चलता है कि मैलेस कैसे ही और गाड़ी का खुद ऑनर खुद अपना रिव्यू दे रहे हैं डिजायर से अच्छी बता रहे हैं और और तो खुद आप सुन सकते हैं और से जो सर है और उन्हों की गाड़ी है तो उन्होंने खुद अपने आप से ही बताया कि गाड़ी का भाई कैसा परफॉमेंस है कैसी कमफोर्ट लगता है कैसा भाई फीलिंग्स देते हैं चलाने के लिए बो सर खुद बता रहे हैं तो गाईस अब चलते इसके अंदर इंटीर को इंटीर को देखाते हैं आपको तो कुछ ऐसा है इस गाड़ी का इंटीरियर और सबसे खास बात इसमें दो यह भी हैं जो मैं मतलब मुझे अच्छी लगती हैं इसको इसका सब्सक्राइब और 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 सब्सक्राइब तो देख सकते हो भाई और ने खुद बता दिया इसका सारा परफॉर्मस बता दिया को कैसा है कैसा नहीं तो एक बार हम अंदर चलते हैं आपको इंटेर दिखाते हैं और मेरे थोड़ी लंबाई है ना इस गाड़े मानी पाती है सवही सबसे मेन चीज आपको दिखाओं भाई इसकी बहुत प्यारी है मुझे लगती है भाई हरकी से को प्यारी लगती है काड़ी है एमारे हाथ में और यह तो नॉर्मल सी बात है हरकी सीमें हो रहा है वसल्ज सह प्रता है लेकिन फोर्टोनर में हो ऐसा की मिले आफ नौमलाग रॉपे में क्रेटा में हो तो हॉन्टा ही तो गाइस देख सकते हो आप इसका परफॉर्मेंस के बारे में आपको खुदी और ने सब आपको बताई दिया है कि इसका परफॉर्मेंस है कैसा और क्या लोग है भाई खुदी और बाई जो चला रहे हैं सब मिल जाते हैं यह सब कर्ण को कट्रॉल मिल जाते हैं चार्जिंक के लिए बिगर एडप्टर के मतला हम सिर्फ लीड यूज़ कर सकते हैं इसका इंटियर जो ने इसका कलर फूल बना गया है यह तरह से कलर फूल बना हुआ है यह देख लिए बहुत बढ़ी है यह इसा बैंग नहीं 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 सकते ज्यादा बैंग डार्क हो जाते यह तो ऐसा लगा रहा है जो कि कलर फूर बनाता है और इसको देख लीजिए वाई यह आपको ग्लस बॉक्स मिल गया इसमें कूलिंग भी सिस्टम भी दिया हुआ है कि अर्द यहिए अलग पर ल स्पेस बना करके आपको सामन रख सकते हुए और आपको यहां पर भी कुछ सामन रखने के लिए आरम से दिया गया है और आप डेसवोड आपको देख सकते हो अच्छा कासा है यह आपको मिल जाए क्लिश्टर और इसमें आपको कोई डिस्प्ले नहीं मिलेगी इसमें आपको यही मैनुवल मिलेगा सब कुछ चलाने के लिए और इसमें दो पर नीचे बाला आके पीछे ना उपर नीचे कर सकते हैं जहां पर नीचे तक निया पारहूं से तो अगर नीचे कर दो कि मैं नहीं आ पाऊंगा अब उपर करूंगा इतना तब आ जायागा तो यह भी अच्छा कार सा फीचर से भाई और हम सीट में पनीचे कर दखते हैं इसमें एक ऊफसन दिया गया है जो इलेक्ट्रिकल तो नहीं इसमें इलेक्ट्रिकल नहीं मिलेगा आपको मैनुवली करना पड़ेगा एसी की तो बात थी यह लगर इसकी इसलिए गोल में और इसको आरम से तकते हैं भाई गज़ा भी से यह एक को ट्यूटर मिल जाएगा करें और एक कमझत पहले निवे मिल जाएंगा सपीकर की बात खरें तो यह स्पीकर की बातोरों तो ने detect पाई करए तो बन बताजाएं सब्सक्राइब करें टॉप है कि यह दो ऋनों सीट में मिल जातें आपको माइक मिल जाता है है यहां आपको एक्षुन वाइजर दो आपको मैनुवली मिलती है और यह आपका इंडिकेटर के लिए जो टू-टू डूनों साइड अपना चलते रहेए जाते हैं जो कि बहुत बड़ी लगता है और यहां पर आपको बोटल रखने का मिल जाता है और थोड़ी बहुत आपको यहां पर थोड़ी बहुत से स्पेस है और आगे आप देख सकते हैं अच्छा काच से स्पेस दिया गया है कोई ज्यादब हो नहीं है तो इस गाड़ी आप चलते हैं आप में रियर बैक साइड बाई यह लगी आवाज है तो बात हैं कुछ ब्रों बढ़ी स्पेस के मामले में तो बढ़ी आगे अच्छा का चया स्पेस दिया गया इसелен भात सबस्ट रहा है घाईस देख लिजे आपको एक पर चार्जन के लिए डिए चार्जन पर लगाना पड़ेगा और आपको पीछे दी गई है और आपको लाइड ही पीछ दी गई है और क्या लोगे आम्रस भी है आमरस भी आपको इसमें दिया गया है और अच्छा खासा सीट भी है और इस पेस भी आपको अच्छा खासा मिल जाता है अब चलते हैं इसके डिग्गी पर यहां पर आपको साइड में तो आपको बोटल रखने के लिए मिली जाएगा इस पेस तो देख सकते हैं चावी से खुल जाएगा खुल गया भाई ना तो रख भी रखा है अपना सामण इसमें सिएंजी देख लों सियंजी और अच्छा हाँ स्पेस तो बहुत है लेकिन सिएंजी की लगी हुई जस्ट और फिर भी आप बहुँ सारा सामर भी रख सकते हैं अब इसने और अंदर से देते हैं इसको भी और अब तो खेर बाहर में आ रहा है फिर अब तो यह दो ब्लबाना जो भी है बदला जाएगा यही भी लेकिन इस पेस के मामले में बात करूं तो इस पेस तो गाड़ी में बहर पूर है तो ऐसी थी हमारी और आप लोग कैसी लगी यह जुरूर बताना कमेंट्स में तो आपको आल राउंड आपको गुमा के बता देता हूं कि कैसी है और आपके टैर मिल जाते हैं जो कि आपको इसमें ऐलोई विल तो मिलते नहीं है तो गाइस यह है आपको 14 इंची आपको टैर मिल जाते हैं और आपका वील कवर मिल जाता है इसमें आपको आलोई विल नहीं मिलते हैं तो देख सकते हैं आप यह हैं आपकी और जो कि आपको इ एड़ेस्टेबल नहीं होते हैं लेक्ट्रिकल क्योंकि बेस मोडल है बेस सेकंड सीनजी तो कुछ ऐसी थी आपकी औरा जो कि न मिडल क्लास के लिए भी अच्छी खासी गाडी है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है आरमस कोई भी खरी सकता है इसको तो कैसी लगी आपको गाड अच्छी लगती है वह आप कमेंटर जुरूर बताना सुभाइस थैंक यू जैहिंद